Hello everyone, welcome to the Success Hill Network. I am Lavish Gulati. I did my masters in physics from IIT Bombay and currently I am a PhD student in Germany. तो हम इस success hill नेटवर्क पे आपके लिए सीरीज़ ऑफ वीडियोस लेके आ रहे हैं जिसमें आपको गाइड करेंगे कि अगर आपका मन है PhD करने का जर्मनी या किसी और यूरोपियन कंट्री में, तो आपके लिए काफ़ी इंफॉर्मेटिव कंटेंट रहेगा। मैं आपके लिए ये Application process काफ़ी सिंप्लीफाई कर दूंगा एंड then आप डिसाइड कर सकते हो, आप प्लान कर सकते हो अपनी एकेडमिक जर्नी। तो जैसे कि आपको पता होगा, जर्मनी या दूसरे यूरोपियन कंट्रीज़ में काफ़ी तगड़े इंस्टीट्यूट्स हैं, like Max Planck Institute, Humboldt Institute, Helmholtz Institute and इसके साथ साथ टेक्निकल यूनिवर्सिटीज़ हैं। यहाँ बहुत अच्छी रिसर्च होती है, काफ़ी तगड़ी फैकल्टी है यहाँ एंड यहाँ आपको पता होगा इंटरनेशनली काफ़ी स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं हर साल। हर कंट्री से स्टूडेंट्स की एप्लीकेशन आती है यहाँ एंड इसीलिए मैं आपके लिए ये प्रोसेस काफ़ी सिंप्लीफाई करना चाहता हूँ। And for the students who are in their bachelors and masters degree program, उनके लिए ये कंटेंट काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहेगा। मैं एक टाइमलाइन से ये वीडियोस बना रहा हूँ एंड आपको सही से गाइड करूँगा कि किस तरह से आपको अपने एकेडमिक जर्नी प्लान करनी चाहिए। तो guys please don't skip any part of these videos, कोई भी वीडियो को स्किप मत करना because एक एक डिटेल आपके Application process के लिए इम्पोर्टेंट है। तो शुरू करने से पहले please subscribe our channel, like and share our videos and also please keep posting your suggestions, your comments और your questions, queries into the comment section, ताकि हम इसी तरह से आपके लिए आपकी एकेडमिक लाइफ के रिलेटेड वीडियोस लेके आते रहें। So who can apply for PhD positions in Germany? For that you need master's degree in one of the fields like physics, chemistry, biology or in the field of medicine or in technology or in the field of social sciences or humanities or in any of these related fields. तो आपके लिए यही रिक्वायरमेंट है कि अगर आप PhD करना चाहते हो Europe के किसी भी टॉप इंस्टीट्यूट में, तो आपके पास मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए, ये कंपलसरी है। एंड बाकी की रिक्वायरमेंट्स डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स की अपनी अलग अलग होती हैं, तो उसके लिए आपको उनकी वेबसाइट पे जाके उनके जो FAQs होते हैं या जो होम पेज पे इंफॉर्मेशन दी होती है Application process के लिए, उसको अच्छे से पढ़िए। Like for the Max Planck institutes आप उनके IMPRS programmes, जो कि international Max Planck research school programs होते हैं, ये मैक्स प्लैंक्स के जितने इंस्टीट्यूट्स हैं सबके अलग अलग प्रोग्राम्स हैं, अपने खुद के उनके IMPRS programmes हैं, तो आप उनकी वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हो उनकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। तो एग्जांपल के लिए मैं आपको जैसे दिखाना चाहूँगा।
तो गाइस जैसे मैं आपको बता रहा था IMPRS programs, right, इनकी अब वेबसाइट पे जाओगे, ये है international Max Planck research schools.
इस वेबसाइट पे आपको पता चलेगा कि there are currently 68 IMPRS programs. इतने ज़्यादा क्यों? Because यहाँ देख सकते हो 80 मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट्स हैं टोटल, एंड सारे मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट्स का अपना अलग अलग IMPRS programme है। Because ये सारे मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट किसी एक रिसर्च एरिया पे फोकस नहीं करते। आप देख सकते हो कोई एस्ट्रोफिजिक्स पे फोकस कर रहा है या कोई बायो पे, मोलेकुलर बायोलॉजी पे फोकस कर रहा है। तो सबके अपने अलग अलग IMPRS programmes हैं। आपको इनकी वेबसाइट पे जाके पता लगाना होगा कि आपके लिए ये इंस्टीट्यूट अच्छा है या नहीं है। अच्छा इन the sense कि आपके इंटरेस्ट का है या नहीं है। जैसे सपोज़ मैं ये सिलेक्ट करूँ, मैं ये सर्च करता हूँ Max Planck Institute for physics. अगर ये मैं सर्च करता हूँ, इसको कॉपी किया, नई टैब में जाके पेस्ट करके एंटर कर रहा हूँ, then आप देख सकते हो इनके रिसर्च एरियाज़। तो रिसर्च एरियाज़ में आप देख सकते हो, मैंने जैसे ही क्लिक किया देख सकते हो theory of gravity, right, structure of matter पे फोकस करते हैं, theory of gravity, innovative calculation methods in particle physics, quantum field theory, string theory. इस तरह से आपके लिए इन्होंने रिसर्च एरियाज़ की डिस्क्रिप्शन दे दी है। आप इन एरियाज़ को पढ़ के आप आइडिया लगा सकते हो कि यस, अगर आपके लिए ये फील्ड इंटरेस्टिंग है या नहीं है। इसी तरह से आप दूसरे मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट के बारे में जान सकते हो। लाइक अगर ये न्यूक्लियर फिजिक्स है, अगर मैं इसको इनकी वेबसाइट ओपन करता हूँ तो आपको पता चल जाएगा इनके रिसर्च एरियाज। लाइक here आप यहाँ आप देख सकते हो ये मेनली फोकस करते हैं एस्ट्रो पार्टिकल फिजिक्स और इन क्वांटम डायनामिक्स। तो इनके सब फील्ड्स हैं, आप पढ़ के आइडिया लगा सकते हो कि ये आपके इंटरेस्ट का है या नहीं है। तो अगर मैं आपको एग्जांपल के लिए कि एक IMPRS programme के बारे में बताऊं तो सपोज़ मैं यस ये वाला IMPRS programme में जाके आपको एक एग्जांपल देना चाहता हूं कि आप किस तरह से फिल कर सकते हो। तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ आप एप्लीकेशन पोर्टल पे जाओगे, आपको पता चल जाएगा कि यहाँ online application का लिंक दिया हुआ है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके पास ये फॉर्म आ जाएगा। अगर आप अपने और डिटेल्स जानना चाहते हो इस प्रोसेस के बारे में तो सिलेक्शन प्रोसीजर दिया हुआ है, आप इसे पढ़ सकते हो। अदरवाइज़ अगर मैं सीधा फॉर्म की तरफ जाऊं तो जो कि मेन यही मैं आपको बताना चाहता हूं, आप गाइडलाइंस तो पढ़ ही सकते हो, बट डिटेल्स ये हैं कि आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन देनी होगी हर एक फॉर्म पे। सारे IMPRS programme का एक सिमिलर सा फॉर्म है, सेम नहीं है, सिमिलर है। आपको हर इंस्टीट्यूट का अलग IMPRS programme के लिए फॉर्म फिल करना होगा।
तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन देनी होगी। इन्फॉर्मेशन बिल्कुल सही होनी चाहिए, कुछ गलत नहीं होना चाहिए। आपने अपनी एजुकेशन कहाँ की, लाइक MSc in physics, आपका इंस्टीट्यूट कौन सा था एंड आपके ग्रेड्स कितने थे। इसी तरह से आपका जो रिसर्च एक्सपीरियंस है उसको आप मेंशन कीजिए। अगर आपने कोई प्रोजेक्ट किया हो या अगर आपने कोई इंटर्नशिप की हो, आप प्लीज़ इसे मेंशन कीजिए। Then इसके पहले आपके पास कोई डिग्री, लाइक अगर आप अभी मास्टर्स कंप्लीट हुई है अगर आपकी, then आपके पास बैचलर्स डिग्री है, आप उसके बारे में मेंशन कर सकते हो। Then अगर आपके पास कोई स्कॉलरशिप हो या आपने कोई अवार्ड्स जीते हों, कोई रैंकिंग्स या यूनिवर्सिटी रैंकिंग, तो आप यहाँ प्लीज़ मेंशन कीजिए। ये आपकी प्रोफाइल को स्ट्रॉन्ग करेगा। यस, वो देखते हैं, ये इंस्टीट्यूट देखते हैं कि जो स्टूडेंट्स अप्लाई कर रहे हैं क्या वो स्टूडेंट्स अच्छे से मैनेज कर पा रहे थे डिफरेंट फील्ड्स को या नहीं, क्या वो सिर्फ पढ़ाई में अच्छे थे या वो कुछ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी एक्टिव थे। तो अगर आप ये सारा फिल करोगे, आपकी कोई लैंग्वेज स्किल्स हों, अगर आपने कोई और लैंग्वेज भी सीखी हो like in German, like French, तो प्लीज़ मेंशन कीजिए। अदरवाइज़ आप अपनी मदर टंग या हिंदी, इंग्लिश कुछ भी आप यहाँ मेंशन कर सकते हो। इसके बाद आपको अपने प्रोजेक्ट्स जो इन्होंने मेंशन किए हुए हैं, like please select up to 3 projects which you are most interested in, तो आप इन प्रोजेक्ट्स के बारे में पढ़ सकते हो। जैसे आप सर्च करोगे इनके वेबसाइट पे जाके आपको हर एक प्रोजेक्ट की डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। आप प्रोजेक्ट सिलेक्ट करोगे, 3 चॉइसेस दोगे, then इसके बाद जो मेन पार्ट है आपके कॉन्टैक्ट्स, तो आपको 2 रेफरीज के कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन देनी होगी, अपने प्रोफेसर्स, अपने गाइड या आपके जो साइंटिस्ट थे अपने इंस्टीट्यूट में, उनका नाम, उनका एड्रेस एंड उनकी ईमेल आईडीज़ आपको यहाँ पे मेंशन करनी होगी। तो जो ये IMPRS committee है, इसके मेंबर्स आपके कॉन्टैक्ट रेफरीज को कॉन्टैक्ट करेंगे वाया ईमेल, वो कॉल भी कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन the situation. वो आपके बारे में जानेंगे, वो जानेंगे कि आपका जो एकेडमिक बैकग्राउंड है वो कितना स्ट्रॉन्ग है, वो ये जानना चाहेंगे। तो इसी तरह से आपकी जो प्रोफाइल है वो स्ट्रॉन्ग हो जाती है। एंड अगर यहाँ is there anything else we need to know about you, तो अगर आप कुछ और मेंशन करना चाहो जिससे आपकी प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग हो सके तो प्लीज़ मेंशन कीजिए। देखो, हर स्टूडेंट का अपना अलग अलग एकेडमिक बैकग्राउंड होता है, जनरली सेम होता है, बट कुछ पॉइंट्स ऐसे ज़रूर होते हैं जो आपको बाकी स्टूडेंट से अलग बता रहे होते हैं, तो उसको प्लीज़ मेंशन कीजिए यहाँ। एंड यहाँ पे सारी फाइल्स को अच्छे से अपलोड कीजिए। तो जैसे ही यहाँ मेंशन किया हुआ है कि जो फाइल साइज़ है वो 20 MB से कम होना चाहिए। तो अच्छे से आप सारी फाइल्स को अपलोड कीजिए, then आप ये फॉर्म सबमिट कर सकते हो। तो इसी तरह से सारे इंस्टीट्यूट्स का, मैं सिर्फ मैक्स प्लैंक का नहीं बता रहा यहाँ, आप किसी भी इंस्टीट्यूट में जाओ, जैसे मैं ये दूसरा एप्लीकेशन फॉर्म है वो दिखा रहा हूँ आपको, ये दूसरे मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट का IMPRS programme के लिए फॉर्म है। सेम सिमिलर है काफ़ी, पर्सनल इन्फॉर्मेशन आ गई, रिसर्च ग्रुप रेफरेंस, जैसे ये क्वेश्चन चेंज हो गए यहाँ कि आप ये इन प्रोफेसर्स के रिसर्च ग्रुप मेंशन है, आप किस प्रोफेसर के रिसर्च ग्रुप को ज्वाइन करना प्रेफर करोगे, तो ये आपकी चॉइस होगी। आपकी चॉइस के बेसिस पे आपको ये interview के लिए सिलेक्ट करेंगे। तो बाकी जो पॉइंट्स हैं, बाकी जो कॉलम्स हैं वो ऑलमोस्ट सेम हैं कि आपको अपनी यूनिवर्सिटी एजुकेशन के बारे में बताना होगा, आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, आपकी लैंग्वेज स्किल्स, आपकी मदर टंग क्या है, आप कितनी अच्छे वो लैंग्वेज बोल सकते हो, एंड जैसे यहाँ पे मेंशन है कि टॉयफल स्कोर वगैरह, तो जैसे कि इन्होंने मेंशन किया है कि टॉयफल स्कोर वगैरह मैंडेटरी नहीं होता, बट अगर आपके पास है तो आपके लिए आपकी प्रोफाइल ही स्ट्रॉन्ग करते हैं, डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग होती है आपकी प्रोफाइल। तो सिमिलरली आप देख सकते हो फर्स्ट रेफरी आपका या सेकंड रेफरी, आपको रेफरीज के डिटेल्स देनी होंगे। Then अगर आपकी कोई पब्लिकेशंस हैं, यस पब्लिकेशंस आपकी प्रोफाइल को स्ट्रॉन्ग डेफिनेटली करेंगी, वो देखेंगे कि यस आपका बैकग्राउंड है, रिसर्च बैकग्राउंड है, तो आपको वो प्रेफर कर सकते हैं। एंड अगर आपने कोई कॉन्फ्रेंसेज लगाई हो, कोई प्रेजेंटेशंस दी हो, तो प्लीज़ यहाँ पे मेंशन कीजिए। आपकी जो रिसर्च या वर्किंग एक्सपीरियंस हो उसको आप यहाँ मेंशन कर सकते हो। सिमिलरली आपके कोई प्राइज़ या ऑनर से कुछ भी आप यहाँ मेंशन कीजिए अगर आपने कुछ अचीव किया है। नहीं किया तो कोई बात नहीं, बट अगर किया है then please mention कीजिए। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़, यस जैसे मैं बता रहा था कि यहाँ europe में एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ को इक्वल इंपॉर्टेंस दी जाती है। एंड एट the end आप फॉर्म सबमिट कर सकते हो। तो जैसे कि आप देख सकते हो जो ये प्रोसेस है काफ़ी सिंपल है बट लेंदी है, आपको टाइम इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा। जैसे कि आप देख सकते हो अगर मैं सर्च करूँ top institutes of Germany, तो जैसे कि आप देख सकते हो जर्मनी में एग्जांपल के तौर में बता रहा हूँ, यहाँ काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं, तो आप लिस्ट के हिसाब से इन यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर सकते हो, इनकी वेबसाइट पे जा सकते हो। सिमिलरली आप online application form fill कर सकते हो। पॉइंट टू बी नोटेड ये होगा कि सबकी जो डेडलाइंस हैं वो डिफरेंट होती हैं, तो उसके लिए आपको थोड़ा वेट भी करना पड़ सकता है। बट इसीलिए मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, चाहे आप बैचलर्स कर रहे हो चाहे आप मास्टर्स कर रहे हो, आपको पहले से थोड़े प्लान्स बना लेनी चाहिए, थोड़ी प्रेपरेशन कर लेनी चाहिए। आपको एक एक्सेल शीट बनानी चाहिए जिसमें आप सारी यूनिवर्सिटीज़ के नाम, इनके कब इनकी डेडलाइंस हैं, सारे लिख के एक छोटा सा प्लान बनाना चाहिए ताकि आप कंटिन्यूसली अपनी एप्लीकेशंस डालते रहो।
So thank you guys for watching this video. I hope कि आप बाकी सारी वीडियोस को भी इसी तरह फॉलो करोगे, कोई भी डिटेल मिस नहीं करोगे। एंड अगर आपके कोई डाउट्स हों, कुछ क्वेश्चंस हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में टाइप कर दीजिए ताकि हम नई वीडियोस में उन क्वेश्चंस को आंसर करें। So thank you guys.